Hello and very good morning to all of you. So IBPS RRB admit card आ गया है और सेक्शनल टाइमिंग भी आपको पता लग गया है। Reasoning 25 minutes, Quant 20 minutes. अगर यही टाइम है तो आपको कैसे मैनेज करना है, इस एक हफ्ते की प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए सो that आप 70 या 70 प्लस किस तरह से कर पाओगे वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो Quant में अगर कम टाइम होगा तो कट ऑफ कम जाने के चांसेस ज़्यादा है, because जिनका Quant स्ट्रांग है वो डेफिनेटली ज़्यादा अटेम्प्ट कर पाएंगे इन कंपैरिजन तो जो Quant में वीक है। और Reasoning में 20 मिनट्स में तो Reasoning हो ही जाता है, तो I think 25 minutes Quant को मिलना चाहिए था। आपको क्या लगता है कमेंट करना। बट एनीवेज अगर 25 मिनट्स मिल रहा है then आपको 40 आउट ऑफ 40 का टारगेट लेके ये पूरे हफ्ते भर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मैंने हमेशा आपको कहा है कि टाइमर के साथ एग्जाम से पहले एटलीस्ट 5 से 10 दिन at least memory based paper solve कीजिए सो that आपका स्पीड इंक्रीज होगा। और आप मेमोरी बेस्ड पेपर इस पीडीएफ से प्रैक्टिस कर सकते हो। अब 40 आउट ऑफ 40 क्लर्क और 35 एटलीस्ट पीओ में कोशिश कीजिएगा। अब सभी क्वेश्चंस करना है तो क्या स्किप और क्या अटेम्प्ट, कोई स्ट्रैटेजी नहीं, जो आए उसी से स्टार्ट करो, सभी अटेम्प्ट करो। और, और डिटेल में चाहते हो तो इन वीडियोस में मैंने डिटेल में समझाया है, तो टाइमिंग भी मैंने जैसे आपको बताया था मेंस के लिए, वही आपको Quant Reasoning English 30 minutes each, GK computer 15 minutes each. अब सबसे इंपॉर्टेंट है Quant, क्यों? क्योंकि सिर्फ 20 मिनट्स है और 30 का टारगेट आपको लेके चलना है। सबसे पहले जो भी मिसलेनियस क्वेश्चन है, सिंप्लीफिकेशन हो गए, number series, quadratic equation, DI, इनको पहले निपटा लो, फिर बाद में जिन, अ, टाइम बचे तो अरिथमेटिक में जाना। पहले ही अरिथमेटिक से स्टार्ट करने की गलती मत करना। क्यों? क्योंकि अगर आपका पहले अरिथमेटिक आता है और आपको लगता है कि हाँ ये बोट एंड स्ट्रीम का क्वेश्चन है, इसको मैं सॉल्व कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो आप उसको ट्राई करने लगते हो, सेकंड्स में नहीं हो पाता है, करते करते एक मिनट हो जाता है, तो आपको लगेगा कि एक मिनट हो गया, बट आपका सिर्फ एक मार्क ही आपने वहां पे, क्योंकि आपने एक ही क्वेश्चन अटेम्प्ट किया अरिथमेटिक के, तो एक ही, अ, क्वेश्चन के लिए एक ही मार्क है, अब ये मेंस तो है नहीं, है ना। तो आपका वहाँ एक मिनट में सिर्फ एक, एक क्वेश्चन हुआ, जबकि वही एक मिनट में आप सिंप्लीफिकेशन इजी क्वेश्चंस होंगे तो चार पांच, अ, या 3 से 4 क्वेश्चंस भी आप इजीली कर लेंगे। सो ये देखो कि कितना टाइम इन्वेस्ट करके आप कितना ज्यादा क्वेश्चंस कर पा रहे हो, ना कि अरिथमेटिक से स्टार्ट करने की गलती करो, ठीक है। सो या that's all for today. कोई और डाउट या क्वेरी हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Bye bye, take care.